नमस्काल सो बहुत बहुत स्वागा थे आप सभी का आपके अपने इस यूटूब चैनल विधिट एरिया में दोस्तों मैं हूँ एड्विकेट मजीतर पटें दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि क्या DRT के order के बिना भी bank physical position ले सकता है section 14 में जी हाँ दोस्तों बहुत सारे लोग confusion में रहते हैं और बहुत सारे लोग के मन में ये प्रश्न उठता है कि अगर bank उनकी property के against में अगर वो physical position लेना चाहती है या DRT का order लेना जरूरी है DRT से permission लेना जरूरी है कि नहीं तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी बात पर discuss करेंगे और साथी साथ एक बहुत ही महत्कुन leading case को भी हम लोग discuss करेंगे तो दोस्तों देखिए सबसे पहले आपको बता दे कि अगर आपने क कोई भी secure loan लिया है किसी भी बैंक से लिया है property mortgage की है आपके और बैंक के बिशे property mortgage agreement बना हुआ है और आपने अपना पैसा समय पे नहीं दिया है और आपका account NPA हो गया है अब आप उस NPA account के बाद बैंक आपको भेजता है तेरह दो की notice जो कि demand notice होती है तेरह दो की notice की मियाद यानि जो समय सीमा होती हुज दू महीने की होती है यानि कि sixty days की होती है sixty days बीच जाने के बाद दिया अपको रिमांडर भेजती है रिकावरी एजेंट भेजती है खौंस करती है फिर भी आपको कोई फरक नहीं पड़ता है आप पैसा नहीं देते है दूसरा यह है कि उसके वाद 13 चार की नोटीस हो जाती है बैंक क्या करता है कि अपने अधिकारियों को आपके दरवाजे भेजता है आपके मौर्गेज प्रॉपर्टी पे चिपका देता है एक नोटीस और इसकी फोटो खीशता है वह आपको देता है यह होती है में संक्याथिक रूप से आपर घर पे कब्जा कर लिया है Fisical रूप संक्यतिक रूप दोनों अलग अलग होते है Fisical रूप में होता है वह currency में होता है ऐनको ना चाहिए तो क्या डियार्टी से पर्मिशन लेना जरूरी है देखिए बहुत सारे लोग इस बात से भी कंफ्यूजन होते हैं कि धारा 14 के अंदर तो यह फावर मेजिस्ट्रेट को दिया गया है लेकिन कभी-कभी कुछ सोचते हैं paradox मामले में हमिन जब तक और नहीं करेगी हो सकता है कि दियाली चले जाते हैं कि अब यह đãँआ पर डियार्टी क्या परविशन देगी तबी बैक णकल परजेशन लेगा या बिना डियार्ट के परविशन के war sugar पजिसन हो सकता है इस question का answer आपको चाहिए और इस question को बहुत सरे लोग बहुत बार पूछते हैं इसमें एक बहुत ही लीडिंग केस है इस case का नाम है बोलिंच चंद्र देवरी वर्सेज यूनिएन ऑफ इंडिया यहनी की बोलिंच चंद्र देवरी बनाम यूनिएन ऑफ इंडिया इस case में यह बात कही गई है कि DRT के परमीशन के बिना भी बैंक प्रॉपर्टी पे फिजिकल पजिशन ले सकता है भौत ही कबजा ले सकता है बैंक को डियार्टी के पर्मिशन की जरूरत नहीं है डियार्टी में केस फाइल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सेक्षन चौदा में सीधे सीधे साफ साफ सब्दों में लिखा है कि अगर बैंक ने तेरह दो और तेरह चार सई समय पर दिया है और बॉरो ने उस समय तक भी पैसा नहीं दिया है तो धाराद 14 के अंद्रगत मजिस्ट्रेट कोट में धाराद 14 में अप्लिकेशन फाइल करके मजिस्ट्रेट से ओर्डर ले करके संपत्ती पे भौतिक कबजा किया जा सकता है और किया जाता भी है तो यहां पर फिर डियार्ट के पर्मिशन की जरूरत नहीं पड़ेगी बहुत साइव लोग के मन में ये तुक्यों जैजिस्ट्राइफ द्रडर ले करके चलता है कि क्या आडी ऑर्डे नहीं करेगी तो क्या फिच्ट्र पर्मिशन हो सकता है कि नहीं तो बिल्कुल नहीं दियार्ट की की जरूरत नहीं है इस केस में अगर आपको कोई भी शंका है तो इस सकेस को पनर सकते हैं दे लेकिन यहां पर के लिए डियार्टी की जरुरुत नहीं है यानि कि डियार्टी के परविशन की जरुरुत नहीं है यही बात इस केस वह गयी है तो यह इससे समंदित लीडिंग केस है अगर आप एक एड़ोकेट है तो आप इस केस का हवाला दे करके अपने केस को मजबूत कर सकते हैं या फिर आपको जर्नल नॉलिज के जरुवत है तो भी आप इस केस को पड़ सकते हैं तो मेरे दोस्तों वीडियो पसंद आयोगे वीडियो चल लगी हो तो जाइ बस्तों